आज हम बनाएंगे ऐसे cutlets जो कि बहुत ही पॉपुलर हैं, बहुत ही हेल्दी हैं और बहुत आसानी से बनकर तैयार होते हैं। खाने में एकदम सॉफ्ट होते हैं, मुंह में जाकर जैसे घुल से जाते हैं। तो आज हम russian cutlets बनाएंगे जो कि बहुत टेस्टी बनते हैं। इफ्तार में बनाएं, आपका दिल खुश हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। तो चलिए ये मज़ेदार से cutlets बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें चिकन को गला लेना है। एक प्रेशर कुकर ले लेंगे और इसमें 250 ग्राम डाल देंगे बोनलेस चिकन और इसमें आधा कप पानी डाल देंगे। अब इसमें आधा टीस्पून नमक और आधा टीस्पून डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून डालेंगे अदरक का पेस्ट और आधा टीस्पून लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अब हम प्रेशर कुकर की लिड लगा देंगे। जब इसमें हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आ जाएगा, गैस के फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर 8 से 10 मिनट के लिए इसको Cook कर लेंगे। हमें चिकन को अच्छी तरह से गला लेना है। जब चिकन अच्छी तरह से गल जाएगा तो जो इसमें आपको एक्स्ट्रा पानी दिख रहा है उसको निकाल लीजिएगा, उसका इस्तेमाल स्टॉक की तरह कर लेंगे बाद में। और अब हम यहाँ पर चिकन को श्रेड कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं पोटैटो मैशर से इसको कुकर के अंदर ही श्रेड कर रही हूँ। आप चाहें तो बाहर निकाल कर थोड़ा सा ठंडा करके हाथों से भी श्रेड कर सकते हैं। अब हम ले लेंगे एक पैन और इसमें डालेंगे 2 टेबल स्पून तेल। मैं तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, अगर आप butter यूज़ करेंगे तो वो बेस्ट रहेगा क्योंकि butter का टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आता है। अब इसमें आधा कप डाल देंगे french beans, आधा कप डाल देंगे बारीक कटी हुई गाजर और आधा कप डाल देंगे बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और इनको फ्राई कर लेंगे। जब सब्जियां हल्की सी स्टर फ्राई हो जाएंगी, हम इसमें 2 टेबल स्पून डाल देंगे मैदा और मैदे को भी थोड़ा सा भून लेंगे, 1.5 से 2 मिनट के लिए इसको भून लेंगे, जिससे कि जो मैदे का कच्चापन है वो ख़त्म हो जाएगा। अब हम इसमें 1/3 कप डाल देंगे चिकन स्टॉक। ये वही पानी है जिसमें मैंने चिकन को गलाया था। अगर आपके चिकन में पानी नहीं बचा है तो कोई मसला नहीं है, आप इस पानी की जगह पर दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। 1/3 कप के करीब दूध आप इसमें डाल दीजिएगा। और अब हम डाल देंगे इसमें श्रेड किया हुआ चिकन। जो चिकन के हमने रेशे रेशे अलग कर लिए थे वो हम इसमें डाल देंगे और 2 मीडियम साइज़ के आलू डाल देंगे उबले हुए, जिसको मैंने मैश कर लिया अच्छी तरह से। इसी के साथ आधा कप डाल देंगे इसमें बारीक कटी हुई प्याज, साथ में जाएगा नमक। तो आधा टीस्पून मैंने नमक डाला है और आधा टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून कुटी लाल मिर्च डालेंगे। नमक लाल मिर्च वगैरह अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप एडजस्ट कर लीजिएगा। चिकन को गलाते टाइम भी हमने नमक डाला है, बस इस बात का ध्यान रखिएगा तो नमक तेज़ ना हो जाए, केयरफुली डालिएगा। अब ये सभी Ingredients अच्छी तरह से आपस में मिक्स कर देंगे। सभी सब्जियों को, आलू और चिकन वगैरह को मैंने 2 से 3 मिनट मीडियम फ्लेम पर और पका लिया है। अब इसमें आधा टीस्पून मैं काली मिर्च का पाउडर और डाल रही हूँ। टोटल मैंने 1 टीस्पून काली मिर्च के पाउडर का इस्तेमाल किया है इसको बनाने में। अच्छी तरह से इसको मिला देंगे और अब इस मिक्सचर को थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये छूने के लायक हो जाएगा तब हम इसके cutlets बनाएंगे। इधर हम एक अंडा लेंगे और इसको अच्छी तरह से फेंट लेंगे। आप चाहें तो इसमें हल्का सा नमक और कुटी हुई लाल मिर्च भी छिड़क सकते हैं।
अब हम अपना मिक्सचर लेंगे जो कि थोड़ा सा ठंडा हो चुका है और इसको हम कटलेट का शेप देंगे। तो मैं इसको ओवल शेप में बना रही हूँ, आप चाहें तो गोल भी बना सकते हैं। ये russian cutlets जो होते हैं ये ओवल शेप में होते हैं तो ज़्यादा अच्छे लगते हैं, इसलिए मैं इनको ओवल शेप में बना रही हूँ। ये देखिए इस तरह से। अब हम इन cutlets को डिप करेंगे अंडे के अंदर, इस तरह से अच्छी तरह से अंडे में कोट कर लेंगे। अगर आप अंडा नहीं खाते हैं तो कॉर्नफ्लावर का एक slurry बना लीजिएगा, उसमें आप इसको कोट कर लीजिएगा। अब ये मैंने बारीक वाली सेवइयाँ ली हुई हैं, ज़ीरो नंबर की जो सेवई होती है ना, जो हम शीर खुरमा वगैरह बनाने में यूज़ करते हैं, इसको थोड़ा सा तोड़ लीजिएगा। और अब आपको जो हमारा कटलेट है वो इसमें रखना है और अच्छी तरह से सेवइयों में इसको कोट कर लेना है। russian cutlets बनाने में इसी सेवइयों का यूज़ होता है तो इनका असल लुक आता है, लेकिन कभी-कभी हमारे पास सेवई नहीं होती है तो इसकी जगह पर आप bread crumbs का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप इसकी जगह पर corn flakes होते हैं ना, वो भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छी तरह से हम इसको इसमें फ़िक्स कर देंगे और जो एक्स्ट्रा सेवई है उसको हम झाड़ देंगे और इस तरह से बाकी के सारे हमें cutlets बनाकर तैयार कर लेना है। इस तरह से यहाँ पर मैंने अभी छः cutlets बनाकर तैयार किए हुए हैं और जितना मिक्सचर है इसमें चौदह से पंद्रह cutlets आराम से बन जाएंगे। इस पॉइंट पर आप इन cutlets को फ्रीज़ भी कर सकते हैं। प्लेट समेत आपको ऐसे ही इनको फ्रीज़र में रख देना है। जब ये थोड़े से स्टिफ हो जाएंगे किसी भी ज़िप लॉक बैग में या फिर किसी भी एयर टाइट कंटेनर में आप इनको रख दें और पंद्रह से बीस दिन आराम से आप इनको यूज़ कर सकते हैं। और डायरेक्टली फ्राई कर लीजिएगा, थॉ करने की भी ज़रूरत नहीं होती है। तो चलिए अब हम cutlets को फ्राई कर लेते हैं। मीडियम फ्लेम पर तेल को प्रॉपर गर्म कर लेंगे। जब तेल ठीक से गर्म हो जाएगा हम इसमें cutlets डाल देंगे और cutlets को मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे जब तक ये चारों तरफ से गोल्डन और क्रिस्प नहीं हो जाते हैं, क्योंकि ये ऑलरेडी पके हुए हैं, सिर्फ हमें इनको गोल्डन और क्रिस्प करना है, इसलिए इनको फ्राई करने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और इस तरह आप देख सकते हैं बहुत ज़बरदस्त सा कलर आ चुका है हमारे cutlets में और हमारे ज़बरदस्त से russian cutlets बनकर तैयार हैं। तो इस तरह से ये बहुत हेल्दी cutlets बनकर तैयार होते हैं। इसमें हम काफ़ी सारी सब्जियां यूज़ करते हैं, चिकन यूज़ करते हैं, तो ये बहुत हेल्दी cutlets हो जाते हैं और टेस्ट भी इनका लाजवाब होता है। आप इनको एक बार बनाएं, मुझे पूरा यकीन है ये cutlets आपको बहुत पसंद आएंगे। और आपने देखा इन cutlets को बनाना भी बेहद आसान है और अंदर से भी एकदम सॉफ्ट से होते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त cutlets बनकर तैयार होते हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें और मुझको ज़रूर बताएं आपके cutlets कैसे बने। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।